कोई इनसान जब हार जाता है तो वो खुद को कमजोर समझने लगता है लेकिन ये आपकी कमजोरी नहीं बलकि चुनौती है आपको और भी बेहतर बनाने की हर एक इंसान जिंदिगी में कई तरह से हार जाता है जैसे की कोई अपने प्रेम की वज़े से जिंदिगी से हार जाता है तो कोई अपने कारे में असफलता की वज़े से तो कोई अपने परिवार से समात से हार जाता है तो कोई अपने शारिरिक और मानसिक कारणों से हार जाता है बजा कोई भी क्यों न हो लेकिन जब भी कोई इंसान जिन्दीगी से हार जाए तो उसे क्या करना चाहिए उसका सामना कैसे करना चाहिए स्री कृष्ण कहते हैं हमें हार नहीं मानना चाहिए जिन्दगी में मुश्किले नदी की लहरों की तरह होती हैं अगर हम ये सोचेंगे कि जब ये नदी की लहरे खत्म हो जाएंगी तब हम नदी में प्रस्थान करेंगे तो ये सोच आपकी बिल्कुल गलत है क्योंकि नदी की लहरें तो हमेशा आती ही रहेंगी इसी प्रकार हमारी जिंदगी भी एक नदी की लहर की तरह है जिसमें दुख और सुख रूपी लहरे तो आती ही रहेंगी तो जब हम जिंदगी में हार जाएं तो हमें बैठे नहीं रहना है लेकिन कई लोग ऐसी सोंच रखते हैं कि जब हमारा बुरा बक्त खत्म होगा जब ये मुश्किले खत्म होंगी तब हम कुछ करेंगे तो ऐसी सोच रख कर हम जिन्दगी तो जिएंगे लेकिन कुछ कर नहीं पाएंगे क्यूंकि ये प्रकिर्टी का नियम है हमें दुखों में मुश्किलों में आगे बढ़ना ही है इसलिए जब आप जिन्दगी में हार जाएं तो हार मत मानें बल्कि आगे बढ़ें जब भी आप जिन्दगी से हार जाएं तो कभी कोई निर्ने मत लें क्यूंकि जल्दवाजी में लिया हुआ निर्ने हमें हानी ही पहुँचाता है इसलिए कोई भी निर्ने लेने से पहले इसके बारे में सोचें और समझें तभी निर्ने लें क्यूंकि कई बार जल्दवाज आजी में लिया हुए निर्ने ही हमारी मुसीबत बन जाता है आप जो भी हैं आपकी ही वज़ा से हैं बहुत मुश्कीले हैं तो उसकी वज़ा भी आपकी है आज आप अपनी जिंदगी से हार गये तो अपना आने वाला कल बहतर कैसे बनाओगे इसलिए अपने कल को बहतर बन है तो बुरा वक्त हमेशा के लिए ना रहे इसलिए बुरे वक्त को हटाने के लिए खुद को बहतर बनाने की कोशिस करो ये दुन्या कर्म के अधिन है यानि कि आज जो कर्म करेंगे आपका फल भी वैसा ही होगा छल करोगे तो छल ही मिलेगा और सचाई से जीओगे तो हर पल सुख मिलेगा इसलिए आज आपका बुरा वक्त है तो वो आपके बुरे कर्मों का फल है इसलिए अच्छे कर्म करना शुरू कर दें उसका फल भी आपको अच्छा ही मिलेगा और सचाई से जीओगे तो हर पल सुख ही मिलेगा जिंदिगी में जब भी हार जाओ तो इट भी ले जाते हैं जबकि खड़े मकान की इट ले जाना बहुत मुश्किल है वैसे ही अगर आपने भी अपना भरोसा ही खो दिया तो मुश्किले और भी मुश्किल हो जाएंगे इसलिए खुद पर और भगवान पर हमेशा भरोसा बनाए रखें ये दिन भी चले तब न कारात्मक सोचने लगते हैं अपनी कम्या निकालते हैं बार बार किस्मत को कोशते हैं तो आपकी किस्मत बुरी नहीं है आपकी सोचना कारात्मक है जो आपको आगे बढ़ने ही नहीं देती इसलिए जब भी लगे आप जिंदिगी में हार चुके हैं तो अपनी सोच कुछ को साकरात्मक बनाए उन्हा प्रयास करने से ना घब आए और अपने मन में ऐसे बिचार रखे जो आपने एक अलग ही प्रकार की उर्जा भर दे और आपको आगे बहने के लिए मजबूर कर दे कई बार एक ही जगह पर आपको कई सारे नाकरात्मक बिचार आते हैं और ऐसे में यदि आप कुछ दिर के लिए अपने घर से बाहर निकल जाते हैं तो आप खुद को उत्साहित महसूस करा सकते हैं जब भी इसा लगे कि मन उदास हो रहा है तो अपने घर से निकल जाओ अकेले घूमने कहीं दूर आप जितना दूर जाएंगे उतना ही ज्यादा अच्छा महसूस करेंगे जब हम खुद को हारा वा महसूस करते हैं तो हम नाकारात्मक्ता के जाल में पूरी तरफ अस चुके होते हैं जिन्दगी केंती हैं आपने क्या कमाया क्या गवाया यह सब कुछ माइने नहीं रखता ऐसी स्थिती में आप खुद के प्रति बेहद आलोचनात्मक रवय आप ना लेते हैं जो कि बिल्कुल भी ठीक नहीं है ऐसे में आपको खुद को सांत्वना देनी चाहिए कि आप जो भी हैं बेहतर हैं और आपके अंदर और बेहतर बनने की काविलियत हैं आप को सोचना चाहिए आप जो भी हैं आप खुद से हैं बार बारी से तिरह के साकरात्मक विचारों का मनन करते रहने से आप बेहतर महसूस करने लगेंगे